दोस्तों, बालों का झड़ना और उनका टूटना हर किसी को परेशान करता है। क्या आपको भी करता है? क्या आपने कभी जानने की कोशिश की है कि इनके क्या कारण हो सकते हैं? तो आज हम बात कर रहे हैं कि आप अपने बालों को कैसे झड़ने से रोक सकते हैं, उनको कैसे टूटने से रोक सकते हैं और उसके लिए आप घर में ऐसा कौन सा Oil प्रिपेयर कर सकते हैं जिससे आपके बालों का झड़ना रुक जाए और आपके बालों की regrowth हो। तो चलिए देखते हैं। हेलो माय ब्यूटीफुल फैमिली, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे और खुश होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो मेरा नाम है Bhanupriya और मेरे चैनल का नाम है Bhanupriya Kaushik, जहां पर हफ्ते में मैं तीन दिन आपके hair, स्किन और हेल्थ के लिए कुछ अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आती हूं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए गए जो रेड बटन है उसको क्लिक कर दीजिए ताकि आप मेरी इस ब्यूटीफुल सी फैमिली का हिस्सा बन जाए, और उसके साइड में ही एक बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली मेरी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइमली आती रहे। तो चलिए आज हम बात कर रहे हैं hair fall की। दोस्तों, आज की लाइफ हमारी इतनी ज़्यादा बिजी हो गई है कि हम अपने बालों की तरफ ध्यान ही नहीं देते, ना बालों की ऑयलिंग करने का हमारे पास टाइम है। आपको अपने इस बिजी सी लाइफ में से थोड़ा सा टाइम तो अपने बालों के लिए निकालना ही चाहिए। दोस्तों, कहते हैं ना कि अगर बाल सुंदर हो तो इंसान की पर्सनैलिटी ही चेंज हो जाती है। तो आपको भी यही काम करना है, आपको भी अपने बालों की तरफ थोड़ी सी केयर की ज़रूरत है। तो चलिए आज हम प्रिपेयर कर रहे हैं आपके बालों के लिए hair oil. बालों के झड़ने के पीछे वैसे तो बहुत सारे रीजंस हैं। सबसे पहला रीज़न है स्ट्रेस। आजकल की लाइफ हमारी इतनी स्ट्रेसफुल हो गई है कि हर किसी को स्ट्रेस है, चाहे वो बच्चा हो चाहे वो बड़ा हो। स्ट्रेस तो एक पार्ट ऑफ लाइफ बन गया है, लेकिन आप उसको कितना अपने ऊपर हावी होने देते हो वो एक अलग चीज़ है। सेकंड रीज़न है डेफिशिएंसी। प्रोटीन की डेफिशिएंसी, आयरन की डेफिशिएंसी, विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी, ये आपके hair fall को प्रमोट करती हैं। अगर आपकी बॉडी में इन सब की डेफिशिएंसीज है तो आपका hair fall होगा ही होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको डाइट अच्छे से लेनी है, आपको अच्छे से फ्रूट्स खाने हैं, आपको घर में हेल्दी खाना खाना है, दाल, रोटी, सब्जी, सैलेड, राइस, ये सब आपको अपने डाइट में इंक्लूड करना है और एक बैलेंस डाइट लेनी है ताकि आपकी बॉडी में किसी भी टाइप की डेफिशिएंसी ना रहे। Next reason is wrong product. अगर आप मार्केट से कोई भी प्रोडक्ट लेकर आते हो, चाहे वो शैम्पू है, चाहे वो कंडीशनर है, चाहे वो सिरम है, अगर वो आपके बालों को सूट नहीं किया है तो आपका वो भी एक रीज़न हो सकता है। कोई भी प्रोडक्ट लेने से पहले उसके बारे में पढ़िए कि वो आपको सूट करेगा या नहीं करेगा, तभी आप कोई भी प्रोडक्ट अपने बालों के लिए परचेज़ कीजिए।
एक रीज़न है आपके hair fall का जेनेटिकली। अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री है तो आपका hair fall होगा ही होगा। लेडीज़ और जेंट्स दोनों में बाल्डनेस की प्रॉब्लम देखी गई है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अगर आप इसका रेगुलरली यूज़ करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम आज आनी है वो आपको 10 साल के बाद आएगी, तो आप उसको पहले से उसके लिए अपने बालों को प्रिवेंट कर सकते हैं। देखिए, नॉर्मली हमारे बाल 50 टू 100 एक दिन में गिरते ही गिरते हैं, तो विच इज़ नॉर्मल. लेकिन अगर हमारे बाल इससे ज़्यादा गिर रहे हैं तो वो एक प्रॉब्लम है। तो उसके लिए चलिए देख लेते हैं आज की हमारी रेमेडी। ये इतनी स्ट्रॉन्ग रेमेडी है कि ये आपके बालों का गिरना तो रोक ही देगी, बल्कि आपके बालों की रीग्रोथ तो डेफिनेटली।
सबसे पहले होगी।
हमने क्या लेना है, हमने लेना है कोकोनट Oil. कोकोनट Oil इतना ज़्यादा न्यूट्रिशियस वैल्यू है कोकोनट Oil में, ये आपके बालों की टेन लेयर के अंदर तक जाकर पेनिट्रेट होता है और आपके बालों को अच्छे से मॉइस्चर देता है, नरिश करता है उनको। अगर आपके बालों को अच्छे से मॉइस्चर मिलेगा तो जो उनकी roots हैं वो स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी, वो स्ट्रॉन्ग होंगी तो आपका hair fall ऑटोमेटिकली ही कम होगा। कोकोनट Oil में इतने सारे न्यूट्रिशंस वैल्यू है, इसके अंदर vitamin A, E and D इसके अंदर भरपूर मात्रा में मिलते हैं, जो कि आपके बालों की स्ट्रेंथ के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये आपके स्कल्प को नरिश करेगा और आपका hair fall रुकेगा और आपके बालों की regrowth को स्टिमुलेट करेगा। आपने एक पैन लेना है, आपने थोड़ा सा कोकोनट Oil लेना है और उसके अंदर आपने थोड़े से डालने हैं करी लीव्स। अब करी लीव्स आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। करी लीव्स आपके hair growth को इंक्रीज़ करता है, आपके बालों को black करता है, ग्रे नहीं होने देता, आपके बालों को नेचुरल शाइन देता है, आपका hair fall रोकता है। इसके अंदर vitamin A, B, C, D and E होता है। आपके बालों को मजबूत बनाता है, लंबा बनाता है और आपके बालों को घना बनाता है। अब इसके अंदर हम लोग ऐड करें अनियन। एक अनियन को अच्छे से चॉप कर लीजिए और इसके अंदर आप डाल दीजिए। झड़ते हुए बालों के लिए अनियन बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अनियन के अंदर सल्फर होता है जो आपके बालों को झड़ने से रोकता है और आपके बालों की regrowth में हेल्प करता है। अब हम इसमें यूज़ करेंगे हिबिस्कस के फ्लावर्स एंड लीव्स। इसको भी आपने इसमें डाल देना है। हिबिस्कस आपके बालों को झड़ने से रोकता है, आपके जो स्प्लिट एंड्स आ रहे थे उनको प्रिवेंट करता है, आपके बालों की जो वॉल्यूम है उसको बढ़ाता है। इतने सारे बेनिफिट्स हैं क्योंकि हमने इस Oil में ये सारी चीज़ें डाली हैं जो कि आपके बालों के झड़ने को रोकते हैं और आपके बालों को regrowth के लिए प्रमोट करते हैं। है इसको अच्छे से आपने जब तक ये पूरा का पूरा इनका जो अर्क है वो इसके अंदर ना आ जाए, आपने इसको अच्छे से फ्राई करना है। उसके बाद आपने इसको छान लेना है। छान के चाहे तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हो तो ज़्यादा में बना लीजिए, नहीं तो आप फ्रेश जब भी लगाना है फ्रेश बनाइए और फ्रेश लगाइए, वैसे भी कर सकते हैं। आपने इसको छान के तब तक इसको ठंडा करना है जब तक ये ट्वेंटी परसेंट गर्म ना रह जाए और एटी परसेंट ये ठंडा हो जाए। फिर आपने इसको अपने बालों में अच्छे से roots में इसको अप्लाई करना है। आपने नेल्स का यूज़ नहीं करना, आपने टिप्स का यूज़ करना है। अच्छे से आपने इसको अपने बालों में लगाना है और मसाज करनी है। टेन टू फिफ्टीन मिनट्स अच्छे से अपने बालों की अच्छे से आपने मसाज करनी है। उसके बाद आपने एक टाल लेना है, उसको आपने गर्म पानी में डिप करके अपने बालों में बांध लेना है ताकि आपके जो पोर्स हैं वो ओपन हो सके और जितना भी Oil है वो अच्छे से आपके roots में पेनिट्रेट हो सके। जितने भी आपको उसके बेनिफिट्स हैं वो एक ही आपको एप्लीकेशन में उसके बेनिफिट्स मिले, ऐसे आपको करना है। आपने इसको बांध लेना है, जब वो ठंडा हो जाए तब आपने एक बार और करना है, फिर उसको रख लेना है। उसके बाद अगर आप चाहें तो इसको पूरी रात अपने बालों में लगे रहने दीजिए Oil को, नहीं तो आप अपने बाल धोने से एक या दो घंटे पहले इसको अपने बालों में अप्लाई कीजिए और अपने बालों को थोड़ा स्टीम कीजिए ताकि Oil अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए आपके बालों में। उसके बाद आप अपना हेयर वॉश कर लीजिए। आपको ये Oil हफ्ते में दो बार यूज़ करना है, मिनिमम टू टाइम्स। उसके ज़्यादा आप तीन बार अगर बाल धोते हो तो तीन बार भी लगा सकते हो। मेरा खुद का इतना सीवियर hair fall हो रहा था, मैंने इसको अभी लास्ट वन मंथ से मैं इसको ट्राई कर रही हूँ, मेरे बालों का झड़ना कम हो गया है, ट्वेंटी परसेंट रह गया है सिर्फ, वो भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। मैं अभी भी इसका अप्लाई कर रही हूँ इसको अपने बालों में। दोस्तों आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।